प्यारे दोस्तों, FILMYgadh पर आप सभी का स्वागत है। हाजिर हूं एक और इंटरेस्टिंग बॉलीवुड की खबर के साथ। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको जानने को मौका मिलेगा कि सनी देओल की गदर टू से लेकर आलिया की राजी तक भारत पाकिस्तान के रिश्ते पर बनी पांच फिल्मों के बारे में, और उन फिल्म को बनाकर मेकर्स हो गए थे मालामाल। दोस्तों, कौन कौन सी मूवीज हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो में। बस आपसे एक ही गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इंटरेस्टिंग बॉलीवुड की खबर ऐसे ही सुनने को मिलती रहती है। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सनी देओल और अमीषा पटेल की most awaited film Gadar two लंबे इंतजार के बाद ग्यारह अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। ओपनिंग डे में फिल्म ने शानदार कलेक्शन भी किया। बाईस साल बाद तारा सिंह और सकीना की प्रेम कहानी को देखने के लिए दर्शकों ने सिनेमा घर को भर दिया खचाखच। फिल्म में हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच प्यार टकराव को देखने के लिए भी लोग काफी एक्साइटेड रहते हैं। लेकिन इससे पहले भी इस टाइप की मूवीज बन चुकी हैं। इससे पहले भी भारत पाकिस्तानी की दोस्ती और दुश्मनी पर आधारित फिल्में बनाई जा चुकी हैं। कौन कौन सी हैं, आइए जानते हैं। बॉलीवुड में हर साल सैकड़ों अलग अलग तरह की फिल्में बनाई जाती हैं। इसमें कॉमेडी, रोमांस, ड्रामा, एक्शन और थ्रिलर हर तरह की फिल्में होती हैं। इस तरह की फिल्मों के अपना दर्शकों का एक अलग अलग वर्ग होता है। ठीक इसी तरह देश प्रेम और देशभक्ति जैसे विषय को लेकर भी अब तक कई फिल्में बन चुकी हैं। जब जब ये फिल्में रिलीज हुई, हिंदुस्तान के दर्शकों ने फिल्मों पर खूब प्यार लुटाया और ये फिल्में न सिर्फ हिट हुई बल्कि इन फिल्मों से मेकर्स भी मालामाल हो गए थे। आइए जानते हैं पांच वो कौन कौन सी मूवी है। दोस्तों, पहली है साल उन्नीस सौ सत्तानवे में आई बॉर्डर, जो कि जे पी दत्ता के निर्देशन में बनी थी। फिल्म बॉर्डर लोगों ने काफी पसंद किया था। फिल्म में भारत पाक युद्ध के बीच सीन देख फिल्म में लोग कुर्सियों से ऊपर कूदने लगे थे। फिल्म में सनी देओल, पूजा भट्ट, सुनील शेट्टी, जैकी श्रॉफ, अक्षय खन्ना जैसे स्टार्स नजर आए थे। ये फिल्म बॉलीवुड की बड़ी हिट साबित हुई थी। दस करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर उनतालीस करोड़ रुपए की बम्पर कमाई करी थी। दोस्तों, वहीं दूसरी मूवी है अजय देवगन, सुनील शेट्टी, सैफ अली खान, अभिषेक बच्चन स्टार फिल्म एल ओ सी कारगिल, जो कि साल दो हज़ार तीन की बड़ी हिट साबित हुई थी। ये फिल्म उन्नीस सौ निन्यानवे में हुए कारगिल युद्ध पर आधारित थी। देशभक्ति की फिल्मों के लिए खास तौर पर पहचाने जाने वाले निर्देशक जे पी दत्ता की इस फिल्म को भी काफी पसंद किया गया था, लेकिन ये फिल्म बॉर्डर जैसी सफलता नहीं पा सकी थी। तो दो मूवी हो गई दोस्तों। और तीसरी जो है वो है विकी कौशल और आलिया भट्ट स्टारर फिल्म राजी। जब सिनेमा घरों में रिलीज हुई तो थिएटर में वो पुरानी रौनक आ गई थी। फिल्म की कहानी उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध के समय को दिखाती है। फिल्म में आलिया एक जासूस के किरदार में नजर आई थी। फिल्म में आलिया और विकी के अलावा जयदीप अहलावत, सोनी राजदान और रजत कपूर जैसे कलाकारों ने धमाल मचा दिया था। चालीस करोड़ में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस दो सौ करोड़ की कमाई कर मेकर्स को हैरान कर दिया और मेकर्स मालामाल हो गए थे।
दोस्तों अगली मूवी है दो हज़ार चार में रिलीज हुई फिल्म लक्ष्य। जब सिनेमा घरों में रिलीज हुई तो इस फिल्म को कोई खास पसंद नहीं किया था लोगों ने, लेकिन बाद में ये कल्ट क्लासिक फिल्म साबित हुई। लोगों ने इतना पसंद किया कि फिल्म ऋतिक के करियर की बेस्ट फिल्मों में से एक बन गई। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में इंडिया पाकिस्तान के बीच हुए करगिल युद्ध को फिल्म में बड़ी खूबसूरती से दिखाया गया है। दोस्तों वहीं अगली मूवी है निर्देशक विधु विनोद चोपड़ा की साल दो हज़ार में आई ऋतिक रोशन की फिल्म मिशन कश्मीर को भी काफी पसंद किया गया था। फिल्म में दिखाया गया है कि भारत और पाकिस्तान के बीच कश्मीर विवाद के कारण कैसे ये जन्नत आतंकवाद का केंद्र बन गई और बीस करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने फिल्म से दोगुनी कमाई करी थी। फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों ये थी पांच मूवीज जो कि भारत पाकिस्तान के संबंधों पर बनी और दर्शकों ने खूब प्यार दिया। ऐसी और बॉलीवुड की खबरों के साथ हम हाजिर होते रहेंगे। बस आपसे एक ही गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और अदर प्लेटफॉर्म पे देख रहे हो तो हमें वहाँ फॉलो करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।